कांशीराम ओ कांशीराम।
jay bhim, मैं उमेश करुणा और आप देख रहे हैं bahujan halchal. जिस समाज की गैर राजनीतिक जड़ें मजबूत नहीं होती, उसकी राजनीति कामयाब नहीं हो सकती। हमें राजपाट बैलेट से लेना है, लेकिन तैयारी बुलेट की भी रखनी चाहिए। मान्यवर साहब कांशीराम जी, बहुजन नायक मान्यवर साहब कांशीराम जी वह अम्बेडकरवादी, त्यागी, सरल स्वभाव, निष्ठावान, समाज सुधारक, दृढ़ संकल्पी, वैज्ञानिक, क्रांतिकारी लेखक, बामसेफ D S four, B R C व बी एस पी के संस्थापक मान्यवर साहब कांशीराम जी की आज अठासीवीं जयंती पर उन्हें सत सत नमन। मान्यवर साहब कांशीराम जी जो कि मनुवाद को धूल चटाने वाले बहुजन नायक, और आज हम उनके जीवन संघर्ष के बारे में व्याख्यान करते हैं। मान्यवर साहब कांशीराम जी का जन्म 15 मार्च 1934 को ग्राम खवासपुर, जिला रोपड़, पंजाब में एक रविदासिया सिख परिवार में हुआ था। उनकी माता का नाम बिशन कौर और पिता का नाम हरि सिंह था। प्रारंभिक शिक्षा गांव खवासपुर में हुई और स्नातक शिक्षा रोपड़ राजकीय कॉलेज पंजाब विश्वविद्यालय से हुई थी। उन्नीस सौ सत्तावन में उन्होंने भूगर्भ सर्वेक्षण विभाग में नौकरी की। बाद में वहां से इस्तीफा देकर सन उन्नीस सौ अट्ठावन में मान्यवर कांशीराम जी पूना शहर महाराष्ट्र में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन में सहायक वैज्ञानिक के पद पर नियुक्त हुए। वहीं महाराष्ट्र राज्य के पूना शहर में नौकरी के दौरान सन उन्नीस सौ चौंसठ में एक घटना घटती है, जिसमें महाराष्ट्र सरकार ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी जयंती और तथागत बुद्ध की जयंती पर छुट्टियां समाप्त कर दिया था। राजस्थानी वाल्मीकि जाति से कट्टर अंबेडकरवादी दीना बानाजी वहीं चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी थे, जिन्होंने छुट्टियां खत्म करने का विरोध किया, जिसके कारण उन्हें नौकरी से सस्पेंड कर दिया गया। दीना बानाजी बहुत दुखी थे। यह बात मान्यवर साहब कांशीराम जी को पता चली। वे दीना बाना से मिलकर पूरी जानकारी लेना चाहा। तब उन्होंने बताया कि अंबेडकर साहब मेरे समाज के लिए भगवान से बढ़कर हैं, इसलिए उनकी जयंती मानने मनाने के लिए छुट्टी मांग रहा हूं। मान्यवर कांशीराम जी ने पूछा कि वे भगवान से बढ़कर कैसे? तब दीना भाना ने सवाल किया, आपको नौकरी कैसे मिली, आप इस पद पर कैसे पहुंचे? कांशीराम साहब ने कहा, मैंने पढ़ा लिखा, डिग्री हासिल की, तब इस पद पर पहुंचा। फिर दीना बाना ने कहा, क्या आप ये नहीं जानते कि आप बाबा साहब द्वारा दिलवाए आरक्षण की वजह से यहाँ तक पहुँचे हो?
जब कांशीराम जी को एहसास हुआ तब बाबा साहब के बारे में विस्तृत जानकारी चाहिए। तब दीना भाना ने बाबा साहब द्वारा लिखित पुस्तक एनिहिलेशन ऑफ कास्ट मान्यवर कांशीराम जी को दी, जिसे साहब ने लगातार छह बार पढ़ा। बाबा साहब की इस पुस्तक को पढ़ने के बाद उनका कहना था कि इस पुस्तक ने मुझे जीवन भर का काम दे दिया है। मान्यवर साहब ने दीना भाना जी की लड़ाई लड़कर उन्हें पुनः नौकरी में बहाल कराया। उसके साथ ही संकल्पित होकर नौकरी से त्याग पत्र दे दिया और कहा कि मैं छुट्टी न देने वाली सरकार की ही छुट्टी कर देना चाहता हूँ। उन्होंने सामाजिक परिवर्तन और आर्थिक मुक्ति को अपने जीवन का लक्ष्य बना लिया। इसी बीच पंजाब के एक चर्चित विधायक की बेटी का रिश्ता आया। तब उनकी मां ने उन्हें शादी करने के लिए कहा तो मान्यवर साहब कांशीराम जी ने मां को समझाया कि उन्होंने समाज की भलाई के लिए खुद को समर्पित कर दिया। नौकरी छोड़ने पर अब वे संन्यास ले रहे हैं और परिवार के साथ उनका कोई रिश्ता नहीं है। वे अब परिवार के किसी भी आयोजन में नहीं आ पाएंगे। उन्होंने यह भी बताया कि वे ज़िंदगी भर शादी नहीं करेंगे और उनका पूरा जीवन बहुजन समाज के उत्थान को समर्पित है। सबसे पहले बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी द्वारा स्थापित रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के सक्रिय सदस्य बने। गहराई से अध्ययन करने के बाद उन्हें लगा कि ये लोग बाबा साहब के विचारों के अनुसार कार्य नहीं कर रहे हैं। 1971 में उस पार्टी से इस्तीफा दे दिया। मान्यवर साहब कांशीराम जी ने ऐसा मार्ग चुना था जिसके नेता एवं कार्यकर्ता स्वयं थे। अतः उन्होंने एक विस्तृत योजना तैयार की। इस योजना का पहला बिंदु विचारधारा का चुनाव था। उसका निरंतर परिष्कार करना एवं बहुजनवाद की थीसिस विकसित करना था, जिसके अनुसार ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, जो कि 15% अल्प जन मनुवादी व्यवस्था के पोषक है, तथा दलित, पिछड़ा और धार्मिक अल्पसंख्यक 85% बहुजन समाज के शोषक है। अपनी योजना के दूसरे बिंदु में मान्यवर साहब कांशीराम जी ने बहुजन समाज बनाने के लिए विशेष समाज सुधारक जो भारतीय मूल निवासी बहुजन समाज के परिवारों में पैदा हुए थे, जिन्होंने मनुवादी सामाजिक व्यवस्था के खिलाफ आंदोलन चलाया, तथागत गौतम बुद्ध, संत शिरोमणि गुरु रविदास, संत गुरु कबीर साहब, गुरु घासीदास व गुरु नारायणा, धरतीपुत्र बिरसा मुंडा, पेरियार, ईवी रामास्वामी नायकर, महात्मा ज्योतिबा राव फूले, राजर्षि छत्रपति साहूजी महाराज, संत गाड़गे बाबा और बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, इनके आंदोलन को पुनर्जीवित कर अपने मिशन को भौगोलिक तथा सामाजिक विस्तार देने की योजना बनाई। अपनी योजना के तीसरे बिंदु में उनकी नज़र उन लाखों सरकारी कर्मचारियों पर पड़ी जिनके लिए बाबा साहब ने कहा था कि मुझे मेरे समाज के पढ़े लिखे लोगों ने धोखा दिया है। मान्यवर साहब कांशीराम जी को आंदोलन के लिए आवश्यक समय, ज्ञान और पैसा तीनों चीज़ें सरकारी कर्मचारियों के पास नजर आई। उन्होंने कैडर कैंपों के माध्यम से लाखों कर्मचारियों को तैयार किया। विचारधारा, कार्यकर्ता और नेता जैसे आवश्यक अंगों को तैयार करने के बाद मान्यवर कांशीराम जी ने संगठन का निर्माण कार्य प्रारंभ किया।
मान्यवर साहब कांशीराम जी शासन सत्ता को मास्टर चाबी कहते थे। वे उसे साध्य नहीं साधन मानते थे, जिससे सामाजिक परिवर्तन और आर्थिक मुक्ति के साध्य को प्राप्त करा जा सके। राजसत्ता की चाबी पाने के लिए मान्यवर कांशीराम जी ने समय अंतराल योजनाबद्ध तरीके से मुख्य तीन संगठनों की स्थापना की थी। रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया से इस्तीफा देने के पश्चात जिन संगठनों की रूपरेखा 1971 ईस्वी में बनाई थी, जिसका नाम अखिल भारतीय अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और धार्मिक अल्पसंख्यक था, जो आगे चलकर 6 दिसंबर 1978 को बाबा साहब के परिनिर्वाण दिवस पर बामसेफ बन गया था। बामसेफ यानी backward and minorities communities employees foundation. यह ऐसा संगठन था जिसके उद्देश्य S C, S T, O B C and minorities के शिक्षित सदस्यों को अम्बेडकरवादी सिद्धांतों को समर्थन करने के लिए राजी करना था। यह राजनीतिक एवं धार्मिक संस्था नहीं थी, बल्कि इसके पीछे माननीय कांशीराम जी की मंशा थी कि वे बामसेफ के कर्मचारी समाज को अपना समय, ज्ञान, पैसा देंगे। बामसेफ के बहुजन समाज के लिए टीचर की भूमिका में कार्य करेगा। परिणाम स्वरूप बामसेफ के कार्यकर्ताओं ने पूरे देश में साहित्य, सांस्कृतिक, सामाजिक, बौद्धिक आदि क्षेत्रों में मनुवाद के खिलाफ एक तूफान खड़ा कर दिया था तथा जाति धर्म में बटे हुए बहुजन समाज को सांस्कृतिक प्रकृति के साथ जोड़कर प्रशिक्षित कार्यकर्ताओं की फौज खड़ी कर दी। 6 दिसंबर 1981 को बाबा साहब के परिनिर्वाण दिवस पर माननीय कांशीराम जी ने डी एस फोर का गठन किया। इस संगठन का पूरा नाम दलित शोषित समाज संघर्ष समिति था। यह संगठित राजनीतिक दल तो नहीं था, लेकिन इसकी गतिविधियां राजनीतिक दल जैसी ही थी। मान्यवर कांशीराम जी के नेतृत्व में मनुवाद के खिलाफ एक जन आंदोलन खड़ा हो गया। वे अपने कार्यकर्ताओं के परीक्षण शिविरों में कहा करते थे कि जिन लोगों की गैर राजनीतिक जड़ें मजबूत नहीं है, वे राजनीति में कभी सफल नहीं हो सकते। मान्यवर साहब कांशीराम जी के सक्षम नेतृत्व में बहुजन समाज में राजनीतिक भूख भी पैदा हो गई। 14 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को बाबा साहब के जन्मदिन पर मान्यवर कांशीराम जी ने बहुजन समाज पार्टी की स्थापना की। उद्देश्य स्पष्ट था, पहले राजसत्ता की चाबी पर कब्जा करना है, फिर सत्ता की चाबी से सम्राट अशोक के श्रम भारत की पुनर्स्थापना करना। उद्देश्य के अनुरूप जैसा ही बसपा की पहली बार सरकार बनी, मान्यवर कांशीराम जी ने उत्तर प्रदेश को बौद्ध राज्य घोषित कर दिया। इस योजना के तहत बसपा की सरकार ने कहीं पत्थर भी लगवाया तो श्रमण परंपरा के महापुरुषों के नाम पर लगवाया। उन्नीस सौ इक्यानवे में उत्तर प्रदेश के इटावा से ग्यारहवीं लोकसभा का चुनाव जीता और दूसरी बार उन्नीस सौ छियानवे में होशियारपुर पंजाब से चुनाव जीतकर संसद में पहुंचे थे। 2001 में बहन कुमारी मायावती सार्वजनिक रूप से घोषणा करके अपना उत्तराधिकारी बनाया।
2003 में लकवाग्रस्त होने के कारण सक्रिय राजनीति से वह दूर हो गए और सन 2002 में मान्यवर साहब कांशीराम ने घोषणा की कि 14 अक्टूबर 2006 को बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के धर्म परिवर्तन की 50वीं वर्षगांठ पर बौद्ध धर्म ग्रहण करेंगे। वे चाहते थे कि उनके साथ 5 करोड़ समर्थक भी बौद्ध बने, किंतु 9 अक्टूबर 2006 को उनका परिनिर्वाण हो गया। उनकी दो किताबें चमचा युग एवं बर्थ ऑफ बामसेफ छपी थी। कांशीराम जी ने कई पत्र पत्रिकाएं शुरू की, जिसमें मुख्यतः बहुजन संगठन हिंदी व बामसेफ बुलेटिन अंग्रेजी, बहुजन नायक मराठी एवं बंगला, बहुजन टाइम्स दैनिक आदि। एक संगठन और बनाया था जिसका नाम बीआरसी था, यानी बुद्धिस्ट रिसर्च सेंटर। वह संगठन भारतीय मूल निवासी बहुजन समाज के इतिहास की खोज करता था। अंत में यह कहा जा सकता है कि भारत में अगर अंबेडकरवाद जिंदा है तो इसका पूरा श्रेय सिर्फ मान्यवर साहब कांशीराम जी को ही जाता है। कांशीराम तेरी नेक कमाई, तूने सोती कौम जगाई। धन्य हो कांशीराम जी, आज तुम्हारी 88वीं वर्षगांठ पर आपको सत सत नमन। jay bhim, जय भारत, धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं गरीब हर वंचित इंसान की आवाज आप तक पहुंचे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। देखते रहिए bahujan halchal news.